हाल ही में अमेरिका के हवाई में मिसाइल अटैक की घलत सूचना से लोगों के बीच अफरत प्रीमच गई थी एक इडल्ट फिल्म वाली विबाइट का दावा है कि इस दोरान लोग इतने तनाव में थे कि उन्होंने पॉर्ण वीडियोज देखकर अपना स्ट्रेस दूर किया दरसल कोटिसोल तनाव पैदा करने वाला हार्मोन है शरीर में इस हार्मोन के बढ़ने से आपके मन में डर तनाव औरिंग जायटी की भावना पैदा होती है प्रोजाना ओफिस और घरेलू कामों से आपको ठकावट महसूस होती होगी इतनी व्यस्थ दिन चर्या और रात में देर से सोने से आपकी सेहत पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है इससे तनाव भी होता होगा ऐसे में तनाव से आराम के लिए एक सरसाइज एक अच्छा तरीका है एक्सरसाइज करने से शरी में को टिसोल का स्तर कम करने में मदद मिलती है इससे शरी में इंडोट फिन हार्मोन का सुराव होता है जो मूड को खुश रखने वाला हार्मोन है इसलिए को टिसोल के स्तर को सही रखने के लिए रोजाना एक्सरसाइज करें इससे तनाव कम होने के साथ साथ आपको अन्ये स्वास्थे लाब भी मिलेंगे दोड़ना दोड़ना सबसे अच्छा शारीरिक अभ्यास माना जाता है इससे नकेवल शरीर से पसीना निकलता है बल्कि इससे शारीरिक और मानसिक स्तर पर भी अच्छा महसूस होता है दोडने से शरीर का निचला इसा मजबूत होता है इंसुलिन बनने की प्रक्रिया में सुदार होता है और शरीव में शुगर का स्तर नियंत्रित रहता है योगी योगव मेडिटेशन करने से कोटिसोल का स्तर कम होता है जिससे आप खुश रहते हैं ये हमारे दिमाग में सकारात्मक विचार पैदा करते हैं मेडिटेशन तनाव कम करने में फायदे मंद होता है और लंबे समय तक तनाव कम करता है ओम का उचारन करने से भी आपके कोट सोल का स्तर 20 प्रतिशत तक कम हो सकता है लेकिन इसे नियमित रूप से करना जरूरी है ताईची यह शारीरिक अभ्यास की एक तकनीक है जिसमें प्रमोख रूप से छोटी छोटी शारीरिक गतविधियों पर ध्यान दिया जाता है मन और शारीरिक गतविधियों पर नियंतरन रखकर ताईची तनाव से आराम के लिए एक अच्छा शारीरिक अभ्यास माना गया है यह इम्यून सिस्टम को भी मजबूत करता है गठिया और हिर्दय संबंधी समस्याओं से भी बचाव करता है अमेरिका स्थित यूनिवर्सिटी अफ सदर्न के अलिफोर्निया द्वारा किये गए शोद के अनुसार ताईची पीठ का दर्द कम करने में भी मदद करता है किक बॉक्सिंग ज्यादा मात्रा में उर्जा की खपत करने वाला वर्काउट करने से शरीर से इंडोर फिंस नामक हार मून्स बनते हैं जिसे सेहत के लिए अच्छा माना गया है किक बॉक्सिंग अभ्यास करने से मन से निराशा दूर होती है तनाव से आराम मिलता है और एक आगरता बढ़ती है इस से शरीर और दिमाग के निर्ण लेने का हिस्सा अच्छा होता है इस प्रकार आपको जब भी समय मिलता है तो इन अभ्यासों को आजमा कर शरीर को